दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि भविष्य में भी आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। फ्रेंड्स, इस साल की जो मुख्य मुख्य एक्सरसाइज हुई हैं डिफेंस की, वो आपके लिए उपस्थित हैं। ये जुलाई से नवंबर तक की मुख्य मुख्य डिफेंस एक्सरसाइज हैं। और सबसे पहली है सूर्य किरण। सूर्य किरण एक्सरसाइज कहाँ पर हुई है? सलजंडी, नेपाल में। और ये किस किस के देश के बीच होती है? हर साल होती है भारत और नेपाल के बीच। और सितंबर में ये हुई थी। सूर्य किरण इसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि किस किस देश के बीच हुई, ये ज़्यादा पूछता है, भारत और नेपाल के बीच। और अगला है प्रलय सायम, ये कहाँ पर हुई थी? हैदराबाद में। ये प्रलय सायम बाढ़ राहत के लिए अभ्यास था एनडीआरएफ का। एनडीआरएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, कि बाढ़ आ जाए तो किस तरह से राहत के लिए कार्य किए जाएं, सितंबर में किया था। और अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, युद्ध अभ्यास 2017, ये इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है, उनमें से आता है। ये दो तीन इम्पोर्टेंट है, वो मैं आपको बताऊंगा। ये कहाँ पर हुई? वाशिंगटन में। इस साल एक साल भारत में होती है और एक साल वाशिंगटन में। और किन किन देशों के बीच होती है? इंडिया और यूएसए के बीच, सितंबर में हुई इस साल। अगला है द्रुजबा 2017। द्रुजबा देखो किसी और भाषा का शब्द है, इसका इंग्लिश में मतलब होता है फ्रेंडशिप। ये है रूस में हुई थी, पाकिस्तान और रूस, इसमें इंडिया शामिल नहीं होता। पाकिस्तान और रशिया की काफ़ी चर्चा में रहती है ये, और ये सितंबर में हुई थी। और फ्रेंड्स, अगला आपके लिए युद्ध अभ्यास है इंदिरा 2017, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंटों में आता है। एक तो मैंने युद्ध अभ्यास बताया जो सबसे ज़्यादा चर्चा में रहती हैं, एक इंदिरा है और एक है मालाबार। ये हैं तीन चार जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट माने जाते हैं, सबसे ज़्यादा चर्चित रहते हैं। और फ्रेंड्स, इंदिरा कहाँ पर हुआ था? रशिया में, व्लादिवोस्टोक में। और ये इंडिया और रशिया के बीच हुआ था। और फ्रेंड्स, इसका ऐसे भी ध्यान रख सकते हो इंडिया और रशिया का आप देखिए नाम में ही छुपा हुआ है, आई एन डी और R A. I N D से इंडिया और आर ए से रशिया, ये इसी कारण से इसका नाम रखा गया था। और इंद्र, हिंदुओं का युद्ध का देवता कौन है? इंद्र, उसके नाम पे इसका नाम रखा गया है। इसकी लोकेशन हर एक की इतनी इम्पोर्टेंट नहीं रहती, पूछ तो सकते हैं वैसे, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है कि किस किस के बीच हुआ, इंडिया और रशिया के बीच। इस साल इसमें खास बात क्या थी इस एक्सरसाइज में कि पहली बार हुआ इसके इतिहास में कि तीनों सेनाओं, भारत की तीनों सेनाओं ने भाग लिया, जल सेना, वायु सेना और थल थल सेना, तीनों ने। अक्टूबर में हुई थी ये।
अगली डिफेंस एक्सरसाइज है मैत्री 2017। ये किस किस के बीच होती है, देखो इसको, इसमें नाम में ही छुपा होता है। देखिए मैं प्लस थ्री, मैंने ट्रिक बनाया ये, वैसे अलग मतलब हो सकता है इसका। मैं मैं तो भारत हो गया, मैं खुद भारत, और थ्री से टी से कौन सा देश बन गया, थाईलैंड। थाईलैंड, भारत और थाईलैंड के बीच इस साल चंबा और हिमाचल में हुई थी मिलिट्री की एक्सरसाइज है, जुलाई में हुई थी। और अगली एक्सरसाइज है संप्रीति, संप्रीति 2017, ये मिजोरम में हुई थी, नवंबर में हुई, और ये भारत बांग्लादेश की है। भारत बांग्लादेश के संबंध अब अच्छे हैं, संप्रीति, प्रीति मतलब, तो इससे आप संबंध प्रीति, इससे भारत और बांग्लादेश से आप कर सकते हो। फ्रेंड्स, आपके लिए क्वेश्चन है कि भारत बांग्लादेश के बीच जो रेल सेवा चलाई गई थी, काफ़ी चर्चा में रही थी प्रधानमंत्री मोदी जी ने, उसका नाम बता दीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स, अगला युद्ध अभ्यास है, उसकी भी मैं ट्रिक बताता हूँ आपको। प्रबल दोस्तिक, प्रबल दोस्तिक ये कहाँ पर हुआ है? बकलो हिमाचल प्रदेश में, ये भी हिमाचल प्रदेश में हुआ, और ये आर्मी की एक्सरसाइज है। और इसमें देखिए दोस्ती तो लिख दिया हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में। दोस्ती के आगे के कै लगाने का क्या मतलब है, कैसे देश का कोई किसी देश का नाम बन रहा है, कैसे कजाकिस्तान, कजाकिस्तान के साथ भारत की ये एक्सरसाइज है प्रबल दोस्तिक। हिंदी का वर्ड है प्रबल दोस्तिक, दोस्ती के आगे कै लगाने का ये मतलब है कि इसका देश का नाम किसी न किसी तरह बता रहे हैं। फ्रेंड्स, अगली एक्सरसाइज है मित्र शक्ति 2017। देखिए इसके भी नाम में छुपा हुआ है देश का नाम शक्ति, भारत और श्रीलंका के बीच है, इंडिया श्रीलंका। और ये कहाँ पर हुई? ये पुणे महाराष्ट्र में हुई इस साल, और ये 13 अक्टूबर को हुई, यानी लेटेस्ट है ये। इसके भी मैंने बताया नाम में छुपा हुआ है मित्र शक्ति के, तो इसके शक्ति, शक्ति का स ले लो और श्रीलंका, श्रीलंका का एस एच, दोनों मिल रहे हैं। मित्र कौन हो गया? भारत हो गया, उसको और शक्ति का स से श्रीलंका, दोनों मैच मिल गए। जैसे दोस्ती में प्रबल दोस्ती हिंदी का वर्ड हो गया, भारत के लिए यूज हो गया, और कैसे दोस्ती के आगे क्या लगाने का, तो इस तरह से मैंने कई आपको इन इंदिरा और सभी देशों का इजी करके बता दिया है। अगला है मालाबार 2017।
ये है नेवी की एक्सरसाइज और ये सबसे ज़्यादा चर्चा में रहती है क्योंकि चीन इससे काफ़ी डरता है। भारत, यूएसए और जापान तीनों शक्तियाँ इसमें भाग लेती हैं और ये कब हुई? जुलाई में हुई थी और ये अलग अलग जगह पर हुई थी। केरला कोस्ट जो होता है मालाबार क्षेत्र, उसमें खास कर ये होती है। और चेन्नई में भी हुई थी इस साल। इस साल एक चरण चेन्नई में हुआ था, चेन्नई कोस्ट पे। और फ्रेंड्स, अगली कुछ एक्सरसाइज हैं इम्पोर्टेंट, जो इतनी इम्पोर्टेंट तो नहीं है, लेकिन थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ। अजय वॉरियर किस किस के बीच है? भारत और ब्रिटेन के बीच आर्मी की एक्सरसाइज है। देखिए, ब्रिटेन वालों ने पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में पूरी दुनिया पर राज किया था, तो वो अजय योद्धा थे। इंडिया में भी कितनी लड़ाइयाँ लड़ी थी उनको आपको भी पता है, पूरी दुनिया में लड़ाइयाँ लड़ी हैं इन्होंने, और ये अजय वॉरियर थे। इससे आप याद रख सकते हो कि ब्रिटेन, भारत और ब्रिटेन के बीच अजय वॉरियर है। और इंद्रधनुष किस किस के बीच? ये भी इंडिया और ब्रिटेन के बीच है। और फ्रेंड्स, सिम्बेक्स, सिम्बेक्स और जिम्बेक्स, देखो ये एक्स एक्स लगा रहता है ना, ये नेवी की एक्सरसाइज होती हैं। ये सिम्बेक्स है, सी से, सी से आप इजीली सिंगापुर बना सकते हो, सी से सिंगापुर। और जिम्बेक्स जी से जापान, भारत और जापान के बीच। हैंड इन हैंड है इंडिया और चाइना की आर्मी, आर्मी एक्सरसाइज, ये भी चर्चा में रहती है। हम्म, लेकिन इस साल की तो मैंने आपको बताई दी, ये पहले की है, एक जनवरी से जून तक की। और इम्पोर्टेंट देखिए फ्रेंड्स, मैंने इजी वे में आपको ये बताया है कि आईएनडी में पहला अक्षर का मतलब भारत से है, मैत्री में मैं से मतलब भारत से है, और त्रि से थाईलैंड। और इसी तरह मित्र में मित्र भारत है और शक्ति श्रीलंका, शक्ति का शक्ति से श्रीलंका बन जाता है। तो इजी वे में आपको बताया है, ऐसा ट्रिक आपको कहीं नहीं मिलेगा। और मेरे चैनल से जुड़े रहिए और देखिए जो इस बार के क्वेश्चनों के सही जवाब दिए थे उनके ये नाम है, और इस बार के क्वेश्चन भी मैं पूछने वाला हूँ अभी। देखिए ये तो पहले पहले वीडियो के हैं, ये इसके बाद के वीडियो के, और ये अब के वीडियो के। देखिए ये नाम एक बार मैं बोल के बता देता हूँ। <clears throat> ये है शिवानी कुमारी, कपिल केपी, पूजा मिश्रा, अरुण राणा, यब्बा जी देवा, पूनम दास, बीरबल सोनक, अमित धनखड़, अमिता धनखड़ है, विपिन मेसराम। और फ्रेंड्स आपके लिए इस बार वाले क्वेश्चंस आपके लिए हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, कांडला पोर्ट का नया नाम क्या है? कांडला पोर्ट का नाम बदला गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इसका नया नाम आपको लिख के बताना है। और इस बार एशिया कप हुआ जो 22 अक्टूबर 2017 को खेला गया, उसमें भारत के कप्तान तो थे मनप्रीत सिंह और भारत के कोच थे सजोर्ड मरीन ने, जो नए बने हैं हॉलैंड के। और कहाँ पर हुआ था ये? ढाका में हुआ था, बांग्लादेश ढाका में हुआ था। आपको बताना ये है कि भारत ने ये जीता था तो फाइनल में किस देश को हराया था? फाइनल में किस देश को दो एक से हराया था? और फ्रेंड्स, तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा काफ़ी लंबा हो गया है ये क्वेश्चन, वैसे पता लगाया होगा आपको। तीसरा क्वेश्चन है, दिनेश्वर शर्मा अक्टूबर नवंबर में किस लिए चर्चित रहे थे? तो फ्रेंड्स, धन्यवाद आपका, जुड़े रहिए मेरे चैनल से।